जय हिंद साथियों, आपसे ग्रेट वेलकम है Army Tayari dot in YouTube channel पर। SSC GD 2021 का फॉर्म यहाँ पर भर चुका है। इस बार जो है इकहत्तर लाख यानी 71 लाख लोगों ने फॉर्म को भर दिया है। लेकिन यहाँ पर क्या आपको पता है कि SSC GD की परीक्षा में कितने बच्चे पास करने वाले हैं? कौन सा फार्मूला एसएससी की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके अंदर जारी किया गया है, जिससे कि कितने गुना बच्चों को पास किया जाएगा, कितने बच्चों का सिलेक्शन होगा, वो सारी बातें इसी नोटिफिकेशन के अंदर लिखी हुई है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में एक छोटी सी घंटी उसे दबा के रखें ताकि आपको SSC GD की हर एक जानकारी सबसे पहले मिलते रहे। और साथ ही साथ Whatsapp Group को ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप दस हज़ार SSC GD का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला ई बुक लेना चाहते हैं तो वो भी बिल्कुल फ्री में यहाँ पर उपलब्ध है। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और प्रैक्टिस सेट पेपर भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो इसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दे दिया है, वहाँ से आप यहाँ पर आकर के डाउनलोड कर सकते हैं। तो आते हैं हम अपने मेन टॉपिक पे कि इस बार SSC GD की परीक्षा में जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उसमें कितने गुना बच्चों को पास किया जाएगा, कितने बच्चों का सिलेक्शन होगा। बहुत सारे लोगों को ये बातें पता होगी, लेकिन बहुत सारे बच्चे हमारे चैनल पर नए होते हैं, उन्हें पता नहीं होता। तो यहाँ पर अगर आप SSC GD का जो नोटिफिकेशन है, अगर आप उसके थ्रू यहाँ पर आओगे और अगर आप नोटिफिकेशन डाउनलोड किए तो कर सकते हैं, नहीं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहाँ से कर लेना। 13.4 नंबर जो है यहाँ पर आना और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसमें जो है साफ-साफ यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन यानी कि आपका सीबीटी या फिर सीबीई जो होगा उसमें जो है 12 गुना 12 टाइम्स जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर पास किया जाएगा एग्जामिनेशन में। मैं फिर से ये दोहरा रहा हूँ कि ये जो 12 गुना बच्चे यहाँ पर लिखा हुआ है इनको सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर एग्जामिनेशन जो होगा उसमें पास किया जाएगा। फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर नहीं लिखा हुआ, आप इस बात को कान खोल कर सुन लें। यानी कि जो एग्जामिनेशन जितने बच्चे देंगे उनमें से 12 गुना बच्चों का सिलेक्शन होगा। अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो पूरा यहाँ पर सिनेरियो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पोस्ट यानी कि यहाँ पर इतनी वैकेंसी आई है और इसमें बोला गया कि 12 गुना बच्चे यानी कि 12 से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपको अपने स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि यहाँ पर तीन लाख तीन हज़ार दो सौ बावन बच्चों को जो एग्ज़ाम होगा यहाँ पर ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा उसमें पास किया जाएगा SSC GD का। तो यहाँ पर आपको समझ में आ चुका होगा कि मात्र इतने बच्चों को ही यहाँ पर जो है एग्जामिनेशन में पास किया जाएगा। इसमें से जो बच्चे पास होंगे उसको आगे फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा और वहाँ पर भी बच्चे जो है पास होंगे लेकिन कुछ हद तक कम होंगे। और धीरे-धीरे जब फाइनल सिलेक्शन की बारी आएगी तो उस समय मात्र पच्चीस हज़ार जो वैकेंसी आई है उसी पर फाइनल सिलेक्शन होगा। ये जो 12 गुना बच्चे हैं वो सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम में पास करेंगे, ये आपको यहाँ पर समझ में आ चुका होगा।
तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इस चैनल को Subscribe करें ताकि आपको इसी टाइप का अपडेट मिलता रहे और भी इन्फॉर्मेशन मैं SSC GD के लाता रहूँगा।